हेलो दोस्तों, नमस्कार। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और दोस्तों बेल आइकन को दबाइए ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको ठीक समय पर मिलती रहे। धन्यवाद। दोस्तों नमस्कार, मैं नीरज कुमार आर्य स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube channel always on top in TET में। तो दोस्तों आज हम लेकर आए हैं आपके लिए मानव विकास के सिद्धांत की, जो मानव विकास के जो सिद्धांत होते हैं उसके महत्वपूर्ण टॉपिक को, जो कि यूपी टेट और ctet दोनों ही से बहुत बार यहाँ से प्रश्न दोस्तों पूछे जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं, अंत तक बने रहे हमारे वीडियो के साथ। तो दोस्तों देख सकते हैं आप, विकास तीन सार्वभौमिक जैविक और नौ सामान्य सिद्धांतों का पालन करता है। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं तीन जैविक सिद्धांतों की। पहला है शिर शिरह पदाभिमुख सिद्धांत, और जिसे मस्तक अधोमुखी भी कह देते हैं दोस्तों। और दूसरा है समीप दूराभिमुख, और तीसरा है ऑर्थोजेनेटिक। तो दोस्तों उसके बाद होते हैं सामान्य सिद्धांत नौ, जिसमें सबसे पहला है निरंतरता का सिद्धांत। और उसके बाद है दोस्तों निरंतरता के सिद्धांत के बाद हमारा जो है निरंतरता के सिद्धांत के बाद है हमारा दूसरा विकास की दर में समानता की कमी का सिद्धांत। तीसरा है दोस्तों हमारा व्यक्तिगत भिन्नताओं का सिद्धांत। चौथा है स्वरूप की एकरूपता का सिद्धांत। पांचवा सामान्य से विशिष्ट प्रतिक्रियाओं की ओर बढ़ने का सिद्धांत। और छठा है एकीकरण का सिद्धांत। सातवां दोस्तों पारस्परिक संबंधों का सिद्धांत। और जो आठवां है दोस्तों अंत्यक्रिया का सिद्धांत। और नौवां है दोस्तों पूर्व अनुपूर्वानुमान का सिद्धांत। तो आगे बढ़ते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट स्लाइड की तरफ, जानते हैं जैविक सिद्धांतों के बारे में पहले। तो दोस्तों बात करते हैं सबसे पहले शिर है पदाभिमुख या सिफेलो कॉडल की बात करते हैं। तो दोस्तों इसका अर्थ है सिर से पैर तक, यानी जब भी हम इस सिद्धांत की बात करते हैं सिफेलोकॉडल की, तो इसमें सिर से पैर तक की बात की जाती है। से, सेफेलिक का अर्थ होता है दोस्तों सिर क्षेत्र, जबकि कॉडल का अर्थ होता है पूंछ क्षेत्र। तो सिर मन मुख्य तंत्रिका का क्षेत्र है और तंत्रिका तंत्र का के पास के क्षेत्र का विकास शरीर के दूसरे क्षेत्रों के विकास से पहले होना शिरः पदाभिमुख विकास कहलाता है। आगे दोस्तों शिशु का सिर उनके शरीर के अनुपात में बड़ा होता है और जिसके कारण वह पैरों से पहले हाथों का इस्तेमाल करना सीखता है। और शिरः पदाभिमुख विकास यह इंगित करता है कि प्रसव पूर्व अवधि यानी गर्भधारण से पाँच महीने तक के दौरान सिर बाकी शरीर से पहले विकसित होता है। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ चित्र में भी यही दिखाया गया है।
तो सबसे पहले दोस्तों सिर का निर्माण होता है, उसके बाद शरीर के और अंगों का निर्माण होता है। आगे देखते हैं दोस्तों अपनी नेक्स्ट स्लाइड में दूसरा है हमारा सिद्धांत समीप दूराभिमुख यानी प्रॉक्सीमोडिस्टल। तो दोस्तों प्रॉक्सिमो का अर्थ होता है समीप या पास और डिस्टल का अर्थ दूर। तो जन्म पूर्व पाँच महीने से लेकर जन्म तक भ्रूण के शरीर का विकास अंदर से बाहर की ओर होने की प्रक्रिया को समीप दूराभिमुख विकास कहते हैं और यह उस विकास को संदर्भित करता है जो शरीर के केंद्र से निकलकर बाहरी सीमाओं की तरफ अग्रसर होता है। आप दोस्तों देख सकते हैं कि किस तरीके से चित्र में ये दिखाया गया है केंद्र से बाहर की दिशाओं में दोस्तों ये बीच से बीच से बाहर की दिशाओं में ये विकास होता हो रहा है। और आप देखें दोस्तों यहाँ पे तीर के एरो के द्वारा इस चीज़ को दिखाया गया, केंद्र भाग से बाहर की तरफ ये विकास होता है। आगे दोस्तों अपनी नेक्स्ट स्लाइड में देखेंगे ऑर्थोजेनेटिक। तो दोस्तों ऑर्थोजेनेटिक क्या है? तो दोस्तों इसे प्रगतिशील क्रम विकास के रूप में भी जाना जाता है और कार्य करने से के सभी पहलुओं का विकास यानी ज्ञान है, प्रत्यक्षण है, धारणा इत्यादि जैसे विशेषज्ञता प्राप्त करने की कमी से विशेषज्ञता प्राप्त करने, पदानुक्रमिक एकीकरण तथा स्पष्ट उच्चारण में वृद्धि को ऑर्थोजेनेटिक विकास कहा जाता है। और हेंज वर्नर 1975 ने इसकी दोस्तों पुष्टि की थी। और जटिल कौशल से पहले सरल कौशल का विकास ऑर्थोजेनेटिक विकास का ही एक प्रकार होता है। माने सबसे पहले सरल कौशल सीखता है और उसके बाद जटिल कौशल जो सीखता है उसी को प्रगतिशील क्रम विकास का सिद्धांत कहा जाता है। चलिए दोस्तों आगे देखते हैं। दोस्तों यहाँ भी समझ सकते हैं इस चित्र से बच्चा जब पहले पहले बनाता है तो आप देख सकते हैं पहले चित्र में वो कोई आकृति का निर्माण नहीं कर पाता, दूसरे चित्र में आप देख सकते हैं, तीसरे में आप देखें, चौथे में देखें और पांचवें चित्र में देखें कि इसमें दिखाया गया है why do children's drawing change as cognitive to motor skills develop. आप देख सकते हैं यहाँ पे पहले कोई आकृति नहीं थी, फिर धीरे धीरे उसकी ड्राइंग को आकृति मिलनी शुरू हो गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं दोस्तों नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। तो बात करेंगे सामान्य सिद्धांतों की। तो पहला है दोस्तों सामान्य सिद्धांत निरंतरता का सिद्धांत। इसका अर्थ है कि विकास जीवन चक्र के माध्यम से निरंतर होता रहता है, यानी जन्म से के प्रारंभ, जन्म से पहले से लेकर दोस्तों जन्म पूर्व से लेकर और मरणोपरांत तक चलता रहता है। यह मानव के दोनों अनुक्षेत्रों मनोवैज्ञानिक और शारीरिक में क्रमिक और निरंतर परिवर्तन की प्रक्रिया होती है, यानी मनोवैज्ञानिक भी और दोस्तों शारीरिक जो वृद्धि है वो भी इसमें आ जाती है। आगे बात करते हैं <clears throat> दूसरा कि विकास की दर में समानता की कमी का सिद्धांत। तो दोस्तों, हालाँकि विकास निरंतर चलने वाली प्रक्रिया होती है, लेकिन संज्ञानात्मक, शारीरिक और जीवन की अवस्थाओं में इसकी दर में समानता नहीं होती। उदाहरण के लिए, दो बच्चों की लंबाई अलग-अलग दर से बढ़ सकती है। संवेगों के मामले में भी यही हाल होता है, यानी इमोशंस भी दोस्तों दोनों के अलग-अलग होते हैं। आगे बात करें व्यक्तिगत भिन्नताओं का भिन्नताओं का सिद्धांत, तो देखें दोस्तों, प्रत्येक इंसान की अनुवांशिक संरचना अद्वितीय और अनन्य होती है, मतलब अलग होती है। इसलिए विकास सभी आयामों में तदनुसार विशिष्ट होता है, माने सबका विकास जो है कुछ चीज़ों में अलग-अलग, यानी विशेष रूप से कोई किसी चीज़ में जो अच्छा हो जाता है, कोई किसी चीज़ में उसका विकास ज़्यादा अच्छा हो जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों, तो देखते हैं स्वरूप की एकरूपता का सिद्धांत। तो दोस्तों, विकास का स्वरूप समरूप और सार्वभौमिक होता है। संज्ञानात्मक क्षमताओं का विकास हो, चाहे भाषा विकास हो, चलना सीखना आदि विशिष्ट दर और अभिव्यक्ति के साथ एक निश्चित और समान स्वरूप में विकसित होते हैं। माने इनका जो स्वरूप होगा वो सभी का एक सा ही होगा। जैसे बात कर रहे थे कि बच्चों का पहले सिर बनेगा तो सभी बच्चों का ही पहले सिर बनेगा, सिर से पैर की तरफ विकास होगा तो सिर से पैर की तरफ ही सभी का विकास होगा। आगे दोस्तों, सामान्य से विशिष्ट प्रतिक्रियाओं की ओर बढ़ने का सिद्धांत। इस सिद्धांत के अनुसार शुरुआत में बच्चा सामान्य प्रतिक्रिया देता है और फिर धीरे-धीरे विशिष्ट प्रतिक्रियाओं को करना सीखता है। उदाहरण के लिए बाय बाय करते हुए वक्त शुरुआत में बच्चा पूरे हाथ को हिलाता है, फिर केवल हथेली को लहराना सीख जाता है। और आगे देखें दोस्तों, भाषा के संदर्भ में भी ऐसा ही होता है, जहां वह सभी व्यक्तियों को माँ और पिताजी आदि से संबोधित करता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अपने छठे सिद्धांत की तरफ, जो है दोस्तों हमारा एकीकरण का सिद्धांत। विकास संपूर्णता से विकास संपूर्णता से विशिष्टता और विशिष्टता से संपूर्णता में होता है, जिसका अर्थ है कि यह सारे शरीर के सभी हिस्सों और अंगों का एकीकृत प्रयास होता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अपने सातवें सिद्धांत की तरफ, जो है पारस्परिक संबंधों का सिद्धांत। एक प्रसिद्ध कहावत है कि स्वस्थ मन में स्वस्थ शरीर रहता है, या कह सकते हैं स्वस्थ शरीर में स्वस्थ मन रहता है। और दोस्तों, जो यह इंगित करती है कि एक अंग का विकास प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से शरीर के अन्य अंगों के विकास से संबंधित होता है।
फिर से दोस्तों ये कहावत आपने सुनी होगी कि स्वस्थ शरीर में ही स्वस्थ मस्तिष्क निवास करता है, ऐसा भी कहते हैं। और इसमें लिखा है जैसे स्वस्थ मन स्वस्थ शरीर में रहता है। तो दोनों ही तरीके से आप देख सकते हैं। तो दोस्तों उदाहरण के लिए कम विकसित मस्तिष्क के कारण भावनात्मक और बौद्धिक प्रतिक्रियाओं में भी कमी पाई जाती है। आगे बात करें दोस्तों अंतःक्रिया के सिद्धांत की, तो आंतरिक और बाहरी प्रभावों की, आंतरिक और बाहरी प्रभावों की सक्रिय अंतःक्रिया के परिणाम स्वरूप, यानी एक्टिव जो दोस्तों पार्टिसिपेशन होता है उसके परिणाम स्वरूप विकास सकारात्मक रूप से प्रभावित होता है। उदाहरण के लिए प्रकृति बनाम पोषण संप्रत्यय विकास में जीन और मनोसामाजिक वातावरण की महत्वपूर्ण भूमिका को दर्शाता है। आगे दोस्तों अगली देखें तो लास्ट है हमारा पूर्वानुमान का सिद्धांत। दोस्तों ये ये आपने शायद पहली बार पढ़ा हो। तो देखें दोस्तों, जैसा कि हमने चर्चा की है कि विकास स्वरूप और निरंतरता में समानता के सिद्धांत का पालन करता है, जो यह दर्शाता है कि इसके अनुक्रम की भविष्यवाणी की जा सकती है। उदाहरण के लिए बाबिन्स्की नवजात शिशु में पाई जाने वाली एक अनैच्छिक क्रिया होती है जो 18 से 12 महीने की 8 से 8 से 12 महीने की उम्र में स्वतः ही समाप्त हो जाती है। तो दोस्तों ये थे हमारे नौ सामान्य सिद्धांत और तीन हमारे जैविक सिद्धांत जो थे। तो दोस्तों आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें दोस्तों अपने दोस्तों के साथ, और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना न भूलें ताकि हमारी हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सही समय पर पहुंचती रहे। तो जय हिंद, जय।